नमस्कार दोस्तों, कल तक जो चाइना लद्दाख में अड़ियल रवैया अपनाए हुए था, वही चाइना अब मीटिंग के लिए कैसे मजबूर हो गया? कैसे भारत चाइना को उसी जगह पर हिट कर रहा है जहां उसे वाकई दर्द होता है, यानी कि ट्रेड व बिजनेस। क्या वाकई चाइना ने दो मिसाइल्स अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर की तरफ लॉन्च की हैं? चाइनीज su35 के गिरने की वजह क्या थी? किस देश का नया फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट पूरा होने वाला है? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बात करें भारत और चाइना के बीच चल रहे विवाद की, तो जहां पहले भारत आक्रामक तेवर नहीं दिखाते हुए बातचीत से साथ बैठकर बॉर्डर डिस्प्यूट को सुलझाने की बात कर रहा था, तो चीन इसके उलट प्रतिदिन किसी न किसी क्षेत्र में ऐसी एक्टिविटी कर देता था जिसे उकसावे की कार्रवाई माना जा सकता है। फिर चाहे मामला गलवान वैली का हो या पेंगोंग सो लेक के फिंगर एरिया का, चाइना भारत की विवाद ना बढ़ाने की कोशिशों को भारत की कमजोरी समझने लग गया था। इसके बाद भारत ने आक्रामक रवैया अपनाया और पेंगोंग सो लेक के साउथ साइड की लगभग सभी हाइट्स वाली पोजीशंस को अपने कब्जे में ले लिया। चाइना के सैनिकों ने रात के समय कई बार इन पोजीशंस को हथियाने की कोशिश की, लेकिन भारतीय सैनिकों के सामने वे नहीं टिक सके और हर बार खाली हाथ वापस जा रहे हैं। दबाव बनाने के लिए चाइना अपने लाइट वेट टैंक टाइप 15 को लगाने लगा, तो भारत ने फ्रंट लाइन टैंक T-90 Bhishma को ही लगा दिया। चाइना अपने फॉरवर्ड बेसिस में फाइटर जेट्स तैनात करके दबाव बनाने की कोशिश करने लगा, तो भारत ने मिग 29, मिराज 2000, सुखोई 30 एमकेआई के साथ साथ Indian Navy के मिग 29 के को भी लद्दाख के फॉरवर्ड एरियाज में तैनात कर दिया। राफेल भी मोर्चे पर लगाए जा चुके हैं। एंटी टैंक मिसाइल्स के अलावा स्वदेशी आकाश एयर डिफेंस सिस्टम के साथ साथ इजरायली स्पाइडर व Barak 8 air defence system भी लगा दिए गए। लाइट वेट हॉवित्जर के अलावा पिनाका गाइडेड रॉकेट्स की तैनाती ने तो चाइनीज मिलिट्री की नींद उड़ा रखी है। क्लोज एयर सपोर्ट के लिए अमेरिकी अपाचे हेलीकॉप्टर के साथ ही स्वदेशी लाइट अटैक हेलीकॉप्टर भी मोर्चा संभाले हुए हैं। यानी भारतीय मिलिट्री ने लद्दाख को एक ऐसे फोर्ट या किले में तब्दील कर दिया है कि चाइना को समझ आने लग गया है कि किसी भी हालत में जीत पाना तो दूर, दबाव बनाने की कंडीशंस भी नहीं बना पा रहे हैं। एक रिपोर्ट और आई है जिसमें खुलासा हुआ है कि लद्दाख में विवाद बढ़ते ही Indian Navy के वॉरशिप south china sea तक में भेज दिए गए थे। साथ ही स्ट्रेट ऑफ मलक्का को भी पूरी तरह से ब्लॉक करके Chinese Navy के लिए एंट्री की सारी कोशिशों को समाप्त करने के ऊपर भी काम किया जा रहा है। इंडियन ओशन में भारत, अमेरिका, जापान व ऑस्ट्रेलिया के क्वाड ग्रुप को बना लिया गया है, जिसकी उम्मीद चाइना को बिल्कुल नहीं थी। साफ तौर पर देखा जा रहा है कि दुनिया भर के ताकतवर देश भारत के साथ खड़े हो गए हैं। जो चाइना कुछ दिन पहले तक बातचीत में अड़ियल रवैया अपना रहा था, वही चाइना अब रशिया में भारतीय रक्षा मंत्री से मीटिंग करने के लिए रिक्वेस्ट भेज रहा है। मॉस्को शहर में दोनों देशों के डिफेंस मिनिस्टर्स के बीच मीटिंग आयोजित हुई है। इस मीटिंग के बाद चाइनीज मिलिट्री लद्दाख में अपने रवैये में सुधार करके पीछे हटती है या नहीं, ये भी जल्दी ही मालूम हो जाएगा। लेकिन एक बात तय है, मीटिंग की टेबल पर अब भारत अपर हैंड रखता है, क्योंकि ज्यादातर स्ट्रेटेजिक हाइट्स पर भारत का ही कब्जा हो चुका है और अब सारा दबाव चाइना पर शिफ्ट हो रहा है। चाइना को लगा था कि जितना इस लद्दाख वाले विवाद को लंबा खींचेगा, उतना ही भारत का डिफेंस संबंधी खर्चा बढ़ता जाएगा और भारत दबता जाएगा। लेकिन भारतीय सरकार इसके उलट प्रतिदिन कोई ना कोई ट्रेड संबंधी स्ट्राइक चाइना पर कर रही है। गलवान की घटना के बाद चीन से भारत आने वाले सामान में चालीस हजार करोड़ रुपए की कमी आ चुकी है। अब तक 224 फेमस व खूब पैसा बनाने वाले चाइनीज ऐप्स को बैन किया जा चुका है। इनमें टिकटॉक व पबजी जैसे ऐप्स भी शामिल हैं। करोड़ों डॉलर्स के 5G infrastructure से चाइना को बाहर कर दिया गया है। चाइनीज सामान एयरपोर्ट व समुद्री पोर्ट पर लंबी सुरक्षा जांच से गुजरने को मजबूर कर दिए गए हैं, जिनसे उनकी डिलीवरी समय पर नहीं हो पा रही है और उनकी कीमतें बढ़ती जा रही हैं। रेलवेज, टेलीकॉम, हाईवेज हर जगह से चाइनीज कॉन्ट्रैक्ट को समाप्त करके चाइना की इकोनॉमी पर लगातार प्रहार किए जा रहे हैं, जिससे चाइना का नुकसान बढ़ता ही जा रहा है। यानी कि भारत सीधे तौर पर चाइना को वहां पर हिट कर रहा है जहां चाइना को सबसे ज्यादा दर्द होता है, यानी कि बिजनेस में नुकसान। भारत के साथ बॉर्डर संबंधी विवाद व संक्रमण के कारण वैसे ही चाइना की इमेज पूरी दुनिया में खराब हो रही है और इसी के चलते हुए अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया आदि की बहुत सारी कंपनीज चाइना को छोड़कर भारत की तरफ शिफ्ट हो रही हैं। चाइना को रशिया से साथ देने की उम्मीद थी, लेकिन रशिया ने न सिर्फ चाइना के लिए S400 की मिसाइल्स की सप्लाई रोक दी, बल्कि भारत के साथ एक नेवल एक्सरसाइज भी रशिया कर रहा है। और ये एक्सरसाइज कहां हो रही है? ये नेवल एक्सरसाइज हो रही है स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास, वही स्ट्रेट ऑफ मलक्का जहां से चाइनीज नेवी को इंडियन ओशन में एंट्री मिलती है। यानी कि रशिया का मैसेज एकदम साफ है कि वह भारत के साथ खड़ा है। वहीं दूसरी तरफ south china sea की बात करें तो south china sea में ताइवान को चाइना से बचाने के लिए America Patriot air defence system के लेटेस्ट वेरिएंट को ताइवान को दे रहा है।
साथ ही एफ सिक्सटीन के लेटेस्ट ब्लॉक 70 ओब्लिक 72 वेरिएंट को भी ताइवान को बेचने पर सहमति बन गई है। यानी चाइना कितना भी जोर लगा ले, एक छोटे से देश ताइवान पर भी कब्जा करने में सफल नहीं हो पा रहा है। south china sea में ही चाइना ने दो मीडियम रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल्स को लॉन्च किया। ये मिसाइल्स थी डी एफ ट्वेंटी वन डी व डी एफ ट्वेंटी सिक्स बी, जिन्हें चाइना एयरक्राफ्ट कैरियर को डिस्ट्रॉय करने की काबिलियत वाला बताता है। यह चाइना की तरफ से इशारा था कि वह अमेरिकी सुपर कैरियर्स को निशाना बना सकता है। लेकिन ये मिसाइल्स लॉन्च कब की गई, इसको समझते हैं। दो अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर पूरी सपोर्ट फ्लीट के साथ south china sea में आ जाते हैं। चाइना कुछ नहीं कर पाता है। अमेरिकी F A eighteen super hornet व ग्रोवलर फाइटर जेट्स कई दिन तक आराम से नेवल एक्सरसाइज करते हैं। चाइना सिर्फ धमकी देने के अलावा कुछ नहीं कर पाता है। अमेरिकी naval ships Chinese naval ships के बिल्कुल नजदीक आकर अपना रौब दिखाते हैं। अमेरिकी स्पाई एयरक्राफ्ट चाइना के रिस्ट्रिक्टेड जोन तक में पहुंच जाता है। अमेरिकी नेवल शिप्स ताइवान स्टेट से भी गुजरते हैं। चाइना खूब धमकी देता है लेकिन कर कुछ नहीं पाता है। फिर कुछ दिन बाद अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर व दूसरे जहाज वहां से चले जाते हैं। उनके जाने के कुछ दिन बाद ये दो मिसाइल्स south china sea में लॉन्च की जाती हैं। यानी जब तक अमेरिकी जहाज वहां मौजूद थे तब तक तो उन्हें रोकने की कोशिश तक नहीं की जा सकी, और जब ये जहाज चले गए तो अपनी जनता में फेस सेविंग के लिए मिसाइल्स को लॉन्च करके दिखाया जा रहा है। दोस्तों, अब बात करते हैं फाइटर जेट्स की। फाइटर जेट सेक्शन में बात करें तो एक रिपोर्ट इंटरनेट पर वायरल हो रही है जिसमें बताया जा रहा है कि ताइवान ने अपने एयर डिफेंस सिस्टम से चाइनीज su35 को मार गिराया है। chinese fighter jets लगभग प्रतिदिन ताइवान के एयर स्पेस को वायलेट करते हैं और जब ताइवान अपने एफ सिक्सटीन को उड़ाता है तो ये चाइनीज फाइटर जेट वापस चले जाते हैं। ये खेल चाइना खेलता रहता है। इसी दौरान अमेरिका की सहायता से ताइवान ने पैट्रियोट एयर डिफेंस सिस्टम ले लिया, जिससे वह चाइनीज फाइटर जेट को निशाना बना सके। लेकिन इस बार जो su35 Taiwan के नजदीक नीचे गिरा है उसके बारे में ताइवान के अधिकारियों ने साफ कर दिया है कि वह उनकी मिसाइल्स की वजह से नहीं गिरा है। यानी यह su35 technical glitches यानी कि कोई खराबी आ जाने के कारण गिरा है। जो खबरें इंटरनेट पर वायरल हुई हैं वो मात्र रूमर्स हैं। फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट की बात करें तो आपको मालूम ही है कि साउथ कोरिया भी kfx नाम का ऐसा ही स्टेल्थी फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बना रहा है। इसे 2021 के फ़र्स्ट हाफ़ तक असेंबल करने का टारगेट कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के कारण पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा था, लेकिन अब रिपोर्ट्स आई हैं कि असेंबली का काम काफ़ी तेज़ी से मशीनों के माध्यम से किया जा रहा है। इसके विंग्स व सेंट्रल फ्यूसलाज को जोड़ दिया गया है। साउथ कोरिया के kfx का डिज़ाइन अमेरिकी F-22 व F-35 का मिला जुला स्वरूप है। वैसे F-22 व F-35 को बनाने वाली Lockheed Martin company South Korea के इस kfx प्रोजेक्ट में काफ़ी सहायता भी कर रही है। kfx की परफॉर्मेंस F-35 से काफ़ी बेहतर रहेगी। कोरियन kfx में भी अमेरिकन F414 इंजन लगाया जा रहा है। अगली अपडेट रशियन su57 के बारे में आई है। Su57 का पहला प्रोटोटाइप पिछले वर्ष क्रैश हो गया था, जिस वजह से इस प्रोग्राम को काफ़ी सेटबैक झेलने पड़े थे। लेकिन अब su57 प्रोग्राम वापस ट्रैक पर है। Su57 को नई रडार एब्जॉर्बिंग लेयर से प्रोटेक्ट किया जा रहा है ताकि इसका स्टेल्थी प्रोफ़ाइल बढ़ सके। Su57 सुपर मैन्यूवरेबल है, फास्ट है, काफ़ी लॉन्ग रेंज के अलग अलग बैंड वाले रडार से लैस है, जो इसके फ्यूजलाज के साइड्स में व विंग टिप्स पर भी लगाए गए हैं। यानी परफॉर्मेंस में यह F-35 से काफ़ी आगे है, लेकिन इसका रडार क्रॉस सेक्शन F-35 से ज़्यादा है। इसी को लगातार कम करके इसे एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बनाया जा रहा है। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में मैं आपकी राय जानना चाहूँगा कि क्या चाइना के ट्रेड को रोकने से ही चाइना पीछे हटेगा या इस बार एक लिमिटेड लेवल की लड़ाई ही चाइना को सबक सिखाने के लिए ज़रूरी हो गई है। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।